Hello everyone, welcome to our YouTube channel Mechanical Era तो चलिए दोस्तो जो आज का वीडियो है वो बहुत ही इंट्रेस्टिंग है हम आपके लिए Indian Institute of Remote Sensing और ISRO की तरफ से आपके लिए कुछ अच्छे-च्छे से कॉर्से लेकर आए हैं ताकि आपको इंड्रोल करने का पूरा प्रोसीजर पता चल जा और कैसे इंड्रोल करना और कैसे आप इन प्लेटफॉर्म पर फ्री सर्टिफिकेशन भी ले साथ तो वीडियो बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं प्लीज आप सब्सक्राइब करने का जो मुका मिल रहा है तो प्लीज आप इसे गवाईए नहीं प्लीज जाकर जल्दी से जल्दी इन्रोल कीजिए तो चलिए हम देखते हैं कि आप कैसे इन्रोल कर सकते हैं आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मिल जाएगी तो प्लीज आप वहां से जाकर क्लिक करकर आप यहां पर आ सकते हैं इस वेबसाइट पर तो जैसे ही आप इस वेबसाइट पर स्क्रोल करेंगे तो देखिए आपक से जल्दी इनरोल कीजिए जो अभी remote sensing का जो कोर्स है जो फोटो ग्रामेटी का जो जियो information का कोर्स है जो जियो infotek का कोर्स है वो अभी 29 जुन से कुछ चालू होने वाले हैं तो आप प्लीज जाकर इनमें तो चलिए देखिए जो हमारा जो एक कोर्स है वो सेटेलाइट फोटो ग्रामेटी का है तो जो 29 जून से 3 जुलाही तक चलेगा तो आप इसमें रेजिस्टर कर सकते हैं इनके कोर्स को करने के लिए आपको इनके कोर्स पर जाकर हमेशा रेजिस्टर करना पड़ता है तो देखिए जैसे आप इनका कोर्स ब्राउसर पर क्लिक करेंगे तो आप यहां पर उनके कोर्स की डिटेल्स देख सकते हैं कि आपको किस टाइप का कोर्स मिलने वाला है वैसे अगर आप इसे अपने रिज्यूमे में लगाते हैं सर्टिफिकेट को और लिखते हैं कि मैंने यहां से इस टाइप का कोर्स किया है तो आपकी वैल्यू बहुत ही ज्यादा बढ़ जाती है तो चलिए आप यहां पर देख सकते कि कि स्टाइप का स्टडी माटेरियल प्रोवा इस्ट्रेशन बंद हो चुका है, इनके courses को certain time के लिए ही आते हैं, तो please आप enroll कर सकते हैं, इनका जो schedule भी आप देख सकते हैं, देखिए इनका जो schedule है वो दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर screen पर दिखने लगा होगा, कि इनका जो schedule है lectures का वो 29 जून से चालू होगा, और 2 जुलाई तक इनका course चलेगा, तो इसमें आपको काफी सारे mentors पढ़ाएंगे, देख सकते हैं, आपकी 3 से 4 mentors हैं, आपको अलग-अलग classes लगेंगी, और आप इसमें अपने skills को develop कर सकते हैं, और उसके बाद आपको certification मिल जाएगा, एक exam होती है इनकी वो देने के बार, तो चल यह देखते हम online registration कैसे कर सकते हैं, तो जैसे ही आप online registration पर click करेंगे, तो आपको कुछ इस type का interface मिलेगा यहाँ पर, तो पहले आपको यहाँ पर अपनी course की details भरनी होगी, कि आपको किस type का course करना है, तो आप यहाँ पर select करेंगे, तो चलिए मैंने जैसे कि आपको बताया था कि photogramity का course हम देखने वाले हैं, तो आप यहाँ पर कोई साब ही search कर सकते, photogramity ही किया है, अब देखिए जैसे ही आप यहाँ पर search करेंगे, आपको institute का option आएगा, और कुछ personal details आएगे, fill करने को, उसके बाद आपको अपना address details डालनी पड़ेंगी, यहाँ पर, permanent address डालना पड जैसे 10th, 12th के marks, अगर आप graduation चल रही है, आपकी यह post graduation में है, तो उसके भी mark डालने पड़ेंगे, आप उतना आधार card, voter ID भी लगा सकते हैं, इसमें लगाना जरूरी होगा, ऐसे आप यहाँ पर इन सभी courses पर register कर सकते हैं, तो registration करना भी बहुत ही simple है, अगर आपका college, जिस भी college से आप belong करते हैं, वो अगर यहाँ पर certified, यहाँ पर registered नहीं है, तो आप उनसे कहकर register करवा सकते हैं, या उनसे बोल कर या खुद भी अपनी organization को register करा सकते हैं इस website पार, और देख लीजिए, यह बहुत ही बढ़िया-बढ़िया courses मिलते हैं, आपर हमेशा से ही, तो जिन रहेंगे, तो आप easily जाकर इस procedure को follow करकर इनके सभी courses पर enroll कर सकते हैं, तो चलिए video कैसा लगा, आप हमें comment पर बता सकते हैं, और thank you, हमारे videos पर इतना support बनाने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, तो अगर video पसंद आया, तो हमारे channel को subscribe करें, thank you for watching this video.